नमस्ते दोस्तों, आज हम बिना प्याज लहसुन सिर्फ मेन दो सामग्री से Garu gathhi paneer ki sabji बनाएंगे। हमेशा हमने रेस्टोरेंट स्टाइल या फिर ढाबा स्टाइल सब्जियां देखी है, पर आज कुछ घरुगथी स्टाइल बनाएंगे, जो कि आप कहीं ऐसे घूमने जाते हो और घरुगथी जेवण जो मिलता है ना, घरुगथी खाना, उस स्टाइल का। तो जिसके लिए मैंने एक कटोरी से थोड़ा सा कम इतना बारीक कटा हुआ हरी शिमला मिर्च ली है और यहाँ पर मैंने 700 से 750 ग्राम के आसपास टमाटर को रफली कट कर लिया है। यहाँ पर ये दोनों सामग्री हमें खास लेनी है। तो टमाटर आप थोड़े से कम ज़्यादा भी कर सकते हो और शिमला मिर्च भी कम ज़्यादा। कढ़ाई में हमने दो चम्मच तेल गरम करने के लिए रख दिया है। तेल गरम होते ही एक तेज़पत्ता, दो हरी इलायची, दो लौंग, चार पांच काले मिर्च और एक बड़ी इलायची भी आप इसमें ले सकते हो। इसे हम अच्छे से सौते कर लेंगे। आधा चम्मच जीरा अच्छे से क्रैकल हो जाए उसके बाद हमने यहाँ पर शिमला मिर्च ले लिया और इसे हम धीमी आंच पर दो तीन मिनट तक भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन चला जाए। शिमला मिर्च जब तक भुन रही है तब तक हम इसकी प्यूरी बनाते हैं। टमाटर के साथ यहाँ पर हम दो बड़े चम्मच मगज तरी के बीज ले लेंगे, जो कि ये सब्जी में बहुत अच्छा रिचनेस लेकर आएगा। एक चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च, दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, इन सबको अच्छे से प्यूरी कर लिया है और इसे मैंने छान कर लिया है। और इसके ऊपर का जो भी था ना पार्ट्स, उसे हम एक गर्म पानी में डाल देंगे आधा ग्लास के जितने। यहाँ पर ये ग्रेवी को हम अच्छे से तीन चार मिनट तक पकाएंगे, अच्छे से उबाल आ जाए उसके बाद हम इसे मिलाते रहेंगे ताकि ये तलिए में ना चिपक जाए। अब ढक्कन लगाकर पाँच छः मिनट तक इसे पकने देंगे। ये सब्जी को पकने के लिए समय ज़रूर लगता है, पर स्वाद में तो बहुत ही लाजवाब बनती है। आप ये सब्जी बना लोगे तो बाकी की सारी पनीर की सब्जियों को भूल जाओगे। और ये देखिए यहाँ पर ये जो ग्रेवी है ना बहुत अच्छे से पक रही है और इसमें से बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है। आधा चम्मच हम गरम मसाला ले लेंगे। हमने जो खड़े मसाले लिए हैं उसे भी आप पकने के बाद निकाल सकते हो, जैसे कि तेज पत्ता या लौंग। जो हमने मसाला ऊपर का छान के लिया था उसे हम गर्म पानी में जो उबाला था ना उसका आधा ग्लास गर्म पानी भी हमने डाल दिया और ढककर अब हम इसे कुछ दस मिनट तक पकने देंगे। मान लीजिए ये सब्जी बनाने के लिए कुछ मुझे आधे घंटे के जितना समय लग चुका था। यहाँ पर मैंने 50 ग्राम पनीर और आधा कप के जितनी घर की मलाई को अच्छे से पीस कर ले लिया है। उसके अंदर दो चम्मच मैंने दूध भी डाल दिया था।
पनीर की वजह से ये सब्जी में बहुत अच्छा एक थिकनेस आ जाएगी। अब ढक्कन लगाकर दो तीन मिनट तक पकने देंगे। यहाँ पर मैंने 200 ग्राम पनीर को ऐसे ही छोटे छोटे पीसेस में कट करके लिया है। इसे भी ये ग्रेवी के साथ ऐड कर देंगे और दो तीन टुकड़ों को हम इस तरह से हाथों से ही क्रम्बल करके डाल देंगे और इसे ढक्कन लगाकर एक आध मिनट तक पकने देंगे ताकि पनीर में सारी सब्जी का फ्लेवर मिक्स हो जाए। और आखिर में हम स्वाद अनुसार नमक ले लेंगे। आपने सोचा होगा कि पारुल तो नमक डालना ही भूल गई। तो सब्जी ये एकदम बहुत ज़्यादा टेस्टी है, बनाने में थोड़ी सी डिफरेंट है, पर स्वाद में एकदम लाजवाब है। तो मैं इसे टिफ़िन के लिए तैयार कर रही हूँ। तो गर्मा गर्म सब्जी के ऊपर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो जो प्याज लहसुन नहीं खाते उनके लिए एक बेस्ट ऑप्शन है और बिना तानजान वाली है। भाई एक साइड सब्जी पकते रहेगी, आप दूसरा काम भी कर सकते हो। और देखिए इसके ऊपर अच्छे से पूरा रोगन बाहर आया है और हमने तेल की मात्रा भी ज़्यादा नहीं ली है। तो गर्मा गर्म ये पनीर की सब्जी की रेसिपी ट्राई करना तो बनती है। आप इसे चाहे पराठे, पूरी, रोटी या फिर चावल के साथ भी परोस दोगे ना, बहुत स्वादिष्ट लगती है। आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो शेयर करना तो बनता है और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, बाजू में दिख रही बेल आइकन को ऑल प्रेस कर दे ताकि आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो मैं पारुल जल्दी से मिलूंगी और नई रेसिपी के साथ। Happy cooking, enjoy.